बिस्मिल्ला रहालो रहीम एक्सरसाइस 4.3 question number 22 question number 22 में है in each of the following check whether the two lines are parallel or perpendicular ठीक है तो मतलब के हमें दो equations दीए है दो lines की ठीक है तो हमें ये चेक करना है कि वो lines आपस में perpendicular है या फिर parallel है तो मैं सबसे पहले equations लिख देता हूँ एक तो line की equation दी है 2x plus y minus 3 is equal to 0 और दूसरी line की equation दी है 4x plus 2y plus 5 is equal to 0 अच्छा ये दो lines को represent करी है ये भी equation एक line को represent करी है ठीक है और ये भी equation एक line को represent करी है तो हमने ये देखना है कि ये दोनो lines आपस में parallel हैं या फिर perpendicular हैं तो हम कैसे चेक करेंगे देखें slope की हमने property पड़ी थी कि दो parallel lines की slopes आपस में equal होती है ठीक है और दो perpendicular lines की slopes आपर में उनका product लें is equal to minus 1 होता है तो ये हम देख लेते हैं slopes पहले find कर लेते हैं तो slopes का relation आपस में देख लेते हैं तो जो result बनेगा जो relation बनेगा उससाब से हम result देढ़ेंगे कि ये parallel है या फिर perpendicular है सबस्क्राइब तो हम slope find करेंगे slope find करने का एक equation में slope find करने का क्या तरीका होता है पहले तो हमें दो points दी होते थे हम y2 minus y1 over x2 minus x1 वा formula use करके slope निकाल लेते थे उस line की ठीक है तो अब हमें points सो given नहीं है बलके हमें क्या given है हमें एक equation given है ठीक है line की direct equation given है हमने इस equation से slope भी find करनी है तो slope हम पहले कैसे find कर सकते है एक तो तरीका होता है कि आप coefficient of x को divide कर दें coefficient of y से और उसके साथ minus sign लगा दें मतलब कि यह formula होता है coefficient of x divided by coefficient of y और उसके साथ minus sign तो यह बन जाती है slope of line from equation ठीक है यह बन जाती है तो हम यह यहाँ पर use नहीं करते बलके हम direct equation से उसकी form बनाते है form बनाकर वहाँ से slope find कर लेते है ठीक है तो वो कैसे आएगी अगर इस जिस तरह हमने पिछले question में slope intercept form हमने देखी थी ठीक है equation को हमने slope intercept form में convert किया था इसी तरह से इस equation को भी slope intercept form में convert कर देते है तो slope intercept form क्या थी y is equal to mx plus c सही जिसमें m जो थी वो हमारे पस slope थी ठीक इसको कहते है slope intercept form अच्छा ये form मैं बना रहता हूँ इस equation से first equation से तो ये बन जेगी y is equal to minus 2x plus 3 ठीक है ये 2x और minus 3 को मैं दूसरी साइट पर लेकर गया तो minus 2x plus 3 बन गया तो यहाँ पर y रह गया y is equal to mx plus c तो m के साथ इस general equation को अगर इसके साथ हम देखें ठीक compare करें तो m की जगा आ रहा है minus 2 मतलब के slope की जगा minus 2 है उसकी value तो slope को represent कर रहा है ये minus 2 ठीक है मतलब के m is equal to minus 2 है तो यहाँ से मेरे पर slope निगलाई ठीक है इसी तरह से दूसरी equation पर हम आते हैं दूसरी equation को भी slope intercept form में convert करते हैं तो वो कैसे आएगी 2y is equal to minus 4x minus 5 4x और 5 को मैं right set पर लेकर गया तो minus 4x minus 5 बन गया अब यहाँ पर 2 जो है वो multiply हो रहा है इसको हम divide करते हैं कि दूसरी साथ पर जाके y is equal to minus 4 by 2 x minus 5 by 2 सही तो यह बन जाएगा y is equal to minus 2x minus 5 by 2 अब इसके साथ हम general form को जहाए slope इसके साथ form को compare करें इस equation को तो फिर हम slope की जाएगा के आ रहे है y is equal to mx plus c तो mx अगर आपको minus sign confused कर रहे है तो minus 2x plus into minus 5 by 2 y is equal to this तो यह बन जाएगा y is equal to mx plus c सही अब वो form बन गी तो जनरल form थी यह एक specific form है तो इसमें specific values यूजज़ हो रही है तो slope की जाएगा m की जाएगा क्या आया हो है minus 2 तो इसको हम लिख देते है m is equal to minus 2 है ठीक है यह equation कहां से आई थी यह हमने इस equation से बनाई slope intercept form ठीक है और यह हमने इस से बनाई slope intercept form उसमें हमने convert किया और इस equation को भी हमने slope intersect form में convert किया ठीक है slope intersect form convert किया तो यह हमारा बस बनाई गी ठीक है यह बनाई गी यह अच्छा अब उससे हमने m की values निकाल दी है जो कि slope को represent करती है तो values हमारे पास slopes की आगी अब हम slopes की values का relation चेक करते है कि इस equation की slope इस line की slope minus 2 है इस line की slope minus 2 है मतलब यह दोनों equal है ठीक है m1 इसको कह देते है उसको m2 कह देते है तो फिर हमारे पास क्या बन जाएगा यह m1 है यह m2 है तो m1 is equal to as from results m1 is equal to m2 है तो उसका क्या मतलब होता है कि जब दो slopes equal हो जाएं दो lines की slopes equal हो जाएं तो उसका मतलब होता है lines are parallel ठीक है lines are parallel आचा यह हमने चेक करना था कि parallel है या पर्पेंडिकलर है अब हम इसी question के part b बे आते है part b में हमें दो और equations युई है ठीक है दो lines की जो कि हैं 3y is equal to 2x plus 5 और दूसरी equation है 3x plus 2y minus 8 is equal to 0 यह दोनो equations दो lines को present करी है तो इसको भी हम उसी तरह से solve करते है कि slope intercept form में convert कर लेते है तो वहाँ से slopes निकाल लेते है और उन slopes का relation देख लेंगे फिर हम result देख सकेंगे कि यह parallel है या perpendicular है तो हम देखते हैं पहले तो convert करते हैं इसको slope intercept form में ठीक है यहां से इसको convert करेंगे slope intercept form है slope intercept form और यह बन जाएगी y is equal to 2 by 3 x plus 5 by 3 मतलब कि 3 जो y के साथ convert का हो रहा था तो वो बन गया y के उसको में right side के लेकी जाकर divide कर दिया तो यह बन गया y is equal to 2 by 3 x plus 5 by 3 चीक है तो y is equal to m x plus c general form थी m की जगा 2 by 3 आ रहा है तो मतलब कि m की value क्या है 2 by 3 यहां से slope निकल आई m is equal to 2 by 3 m1 इसे कह देते हैं तो इसी तरह से हम दूसरी equation जो है उससे भी हम m find करेंगे slope find करेंगे इसको भी हम slope intercept form में convert करते है slope intercept form सही तो इसमें गया होगा यह form बनेगी पहले तो हम y को इदर handle देते हैं बागी चीज़ें उदर ले जाते हैं 2y is equal to 8 या पहले x की turn को लिखते है minus 3x plus 8 और y को डिवाइड करेंगे 2 के साथ 2y को डिवाइड करेंगे 2 के साथ क्यूंकि हमने 2 खतम करने y के साथ coefficient 1 बनाना है तो minus 3 by 2x plus 8 by 2 is 4 तो यह बन गी हमारे पा slope intercept form जहां से हम देख सकते हैं कि m की जगा क्या आ रहा है minus 3 by 2 मतलब कि m की value क्या है m2 is equal to minus 3 by 2 सही तो पहली जो हमने देखी थी m1 उसकी value थी 2 by 3 और m2 की value minus 3 by 2 अब देखें तो यह दोनों equal नहीं है मतलब कि parallel नहीं है यह lines आपस में तो हम इनका product perpendicular के लिए चेक करते है कि इनका product क्या आता है 2 by 3 multiply by minus 3 by 2 सही m1 multiply by m2 मैंने किया m1 multiply by m2 सही तो m1 multiply by m2 जब हमने किया तो यह 2, 2 से cancel हो जएगा 3, 3 से cancel हो जएगा फीछे मा रपस minus 1 बचा मतलब कि दोनों slopes का product is equal to minus 1 आया उसका क्या मतलब होता है कि जब दोस lines की slopes का product minus 1 आजए उसका मतलब होता है कि lines are perpendicular सही यह parallel नहीं हमें perpendicular है अगर equal slopes होती तो parallel होती lines अच्छा अब c part के आते हैं c part में भी हमें 2 equations दियुए हैं c part में हमें 2 equations दियुए हैं equation first है 4y plus 2x minus 1 is equal to 0 और दूसरी equation है x minus 2y minus 7 is equal to 0 अब इसको हम दूसरे method से अगर solve करें अगर पहला method जो हमने पढ़ा के slope intercept form में convert करके इसमें slope निका लिए और बिलेशन देख लिया तो अगर आपको वो method मुझके लगता है तो हम एक और method यहां पर देख लेते हैं जो मैंने शुरी में डिसकस किया था कि slope of line is equal to होता है slope is equal to coefficient of x coefficient of x divided by coefficient of y साथ में minus sign ठीक है तो इसकी तरह इसका भी आजाएगा slope is equal to coefficient of x divided by coefficient of y साथ में आजाएगा minus sign अच्छा अब यहां पर इनकी values put करते हैं x का क्या coefficient है इस equation में x का क्या coefficient है 2 सही यह 2 इसमें आजाएगा तो यह बन जाएगा minus 2 divide it by अब coefficient of y situation में y का coefficient क्या है 4 सभी यह बन गया 4 minus 2 by 4 इसको simplify करें तो minus 1 by 2 मतलब कि आपस में divide किया तो minus 1 by 2 आगया इसी तरह से जो है second equation की slope हम point करते है तो इसमें coefficient of x क्या है coefficient of x के साथ क्या coefficient है 1 है यह 1 आगया उसके बाद coefficient of y coefficient of y क्या है minus 2 minus 2 अब यह बन गया 1 by 2 positive तो यह इसकी यहाँ पर slope आगी इस equation है इस line की ठीक है तो एक line की slope है minus 1 by 2 तो इसली line की slope है 1 by 2 दोनों equal नहीं है ठीक है result से बाद जा रहा है कि दोनों equal यह मतलब के parallel नहीं है तो हम perpendicular के लिए चेक करते है perpendicular के लिए क्या होता है हम चेक करते है M1 into M2 को चेक करते है दोनों के slopes को product चेक करते है इसको M1 कह दे और इसको M2 कह दे तो दोनों को multiply करके देखते है minus 1 by 2 into 1 by 2 तो क्या result आ रहा है minus 1 by 4 मतलब के minus 1 नहीं आ रहा है is not equal to minus 1 तो इसका मतलब यह है के यह perpendicular भी नहीं है lines आपस में ठीक है तो हम लिखेंगे lines are neither parallel neither parallel nor perpendicular मतलब के ना parallel है और ना ही perpendicular है ठीक है तो अच्छा हाँ एक और चीज़ में note करने वाली है के coefficients देखने से पहले आपको आपकी equation इस form में होने चाहिए ठीक है left side is equal to 0 होना चाहिए फिर left side पे side terms left side पे लेज़ें और is equal to 0 right side पे कोई term रहने नहीं देनी ठीक है सिर्फ 0 होना चाहिए फिर आप coefficients देखेंगे वरना इसको अगर मैं देखो के 2x को मैं right side पे लेकर जाऊं ठीक है तो वो बन जाता है 4y-1 is equal to minus 2x अब यहाँ पर coefficients अगर मैं इस equation में देखना चाहूं तो y का तो चलो 4 1 रहा है लेकिन x का coefficient minus 2 हो गया है तो यहाँ से फिर result गलत आएंगे ठीक है different आएंगे इससे तो वो चीज़ हमने जहन में रखनी है कि पहले equation को इस form में होना चाहिए ठीक है अगर यह equation हमें given है तो पहले इस form में लेके आएंगे ठीक है side terms को left side पे ले आएं और right side को zero करें उसके बाद coefficients आप देखें और इस formula में put करें slope is equal to coefficient of x और coefficient of y और साथ में negative sign सही अच्छे यहाँ पर यह question जो है हमारे end होता है दो method हमने इसमें पढ़े हैं ठीक है एक तो पहले हमने slope intercept form में convert किया था ठीक है हमने देख लिया कि यह lines आपस में parallel है यह बर्गनिकलर है तो दूसरा method हमने यहाँ पर बढ़ा कि हमें कोई भी equation दी है पहले तो हमने चेक करना है कि वो इस form में given है या नहीं है ठीक है हमने तो देखा कि हमें given ही इस form में है अगर given ना भी हो तो हम पहले यह form बनाएंगे ठीक है कि side terms left side पे या right side पे कहीं पे भी एक side पे लियाए और दूसरी side को zero करते उसके बाद फिर हम coefficients देख लेंगे x के भी और y के भी और उनको आपस में divide करके minus sign लगातें के साथ तो फिर हमारे बस slope आजेगी और उन slopes का relation हापस में check कर लेंगे ठीक है फिर हम देख लेंगे कि यह वो lines parallel हैं या perpendicular तो यह question यहां पर खत्म होता है